कि विटामीन क कर्या को हम लोग कैस्केडंग प्रोसेस करते हैं । ब्लड का जमने की क्रिया कैस्केडिंग कहलाती है, क्लोटिंग ब्लड इनोन एज क्लेस्केडिंग, इट टेक्स फूर मिनट एप्रॉक्स, चार मिनट का यह समय लेता है, ब्लड को जम जाने में, कहीं भी कुछ, देखिये का ना, कहीं कट जाएगा, तो आप देखियेगा, लोग दबा देते हैं, इने की दूर, चार दिन तक दबा के रखते हैं, नहीं, पांच-दस मिनट दबा के रखते हैं, ताकि खून का थक्का बंजा, फिर छोड़ देते हैं, ब्लड आना रुख जाता है, तो यह था, कैस्केडिंग प्रोसेस कहलाता है, इसके चार स्टेप होते हैं, सबसे पहला जो होता है, थ्रम्बो साइट, आप याद कीजिए, पार्ट वन में हम बताया थे, प्लेटलेट को ही थ्रम्बो साइट कहते हैं, देंगू में यही प्रभावित हो जाता है, थ्रम्बो साइट क्या करता है, जैसे कहीं कटता है, तो ब्लड में तो घूम ही रहा है, थ्रम्बो साइट, प्लेटलेट घूम रहा है, WBC भी घूम रहा है, RBC भी घूम रहा है, प्लाज्मा भी घूम रहा है, हो गया थम्बो प्लास्टीन अब स्टेप टू में चलते हैं इस थम्बो प्लास्टीन को यहां लाते हैं यह थम्बो प्लास्टीन सरीर के अंदर बैठे हुए केल्सियम से जाके दोस्ती कर लेता है और केल्सियम से जाके कहता है केल्सियम चचा उठिये सबसे बढ़का दिक्कत हो गया मारा कट गया है चलिए जमाए जाए तो कहाए कि हम कई से जमाएंगे है कौन त्रम्बो प्लास्टिम काता हे कि हमको एक आईडिया है हमारे बटी में एक पूमभ में है जो सो रहा है उसका नाम है प्रोवर्मिन इसको उठाई थिये दोनों जाके आउठाते है असलों बिनको प्रोवर्म फ्रोवर्मबी को उठ इसे तुमको कोई उठाए तुम समझ जाना कही ना कहीं कट गया है तुम समझ जाना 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 कहीं कट गया है तुम स जो थ्रोंबीन है यह फाइबरीनोजेन को उठा के एक्टिक कर देता है जैसे यह एक्टिक हो जाता है इसे कहते हैं फाइबरीन क्या बन जाता है फाइबरीन और यहीं पर कम्प्लीट हो गया यह जो फाइबरीन होता है यह जाली के समान होता है फाइबरीन फाइबरीन जो हो जैसे ये फाइबरीन जाली के समानाकिर्थी बनाता है, जो रूधिराणू यानी कारपल्स है, चाहे वो WBC, RBC या प्लेटलेट हो, वो फांस जाएंगे, और जो फांस जाएंगे, तो जो तरल पर आर्थ है प्लाज्मा, वो निकल पाएगा, नहीं निकलेगा, और वही फांस जाएगा, जैसे एक नाली है, उस नाली में अगर माली जाएगा, इसे चाठो छोड डाल दीजेगा इसे, तो क्या होगा, जितना कूड़ा पीछे से आके फंस जाएगा, पानी निकलना बंद हो जाएगा, तो ये फाइबरीन बहुत मदद करता है, संग्या है कि नहीं गया और ये ब्लड जम जाता है, इसी ब्लड को जम जाने को खून का क्या कहते है, ठक का जम जाना, जिसको पपरी उपडी कहते है, कहीं कट उट जाएगा, दिखे जम जाता है, संग्या गया है, ब्लड जमने के कितने स्टेप, चार, सबसे पहला स्टेप क्या था भग, हमारे ब त्हुंद भाल भाग लिया था फ्लेट यानि फ्लम्बोसाइट जैसे पावंभु आखिया इंसा एक्टिन करके प्रोस्टो स्थ्सक्राइब जया gio Montuman आarios like तो ब्लड के थका कोने में बहुत महत्वेंद ब्हुत मदद करता है तो देखिए यह सारी प्रोसेस को होने में बहुत सब्सक्रामी को स्कारा कोई मधद करता है मिटामीद के टो रहा है cum कि clotting कितने step में होते हैं आप एक इसका skin cut लीजिए फिर हम अभी समझाते हैं कि clotting के और कौन-कौन से ततो भाग लेते हैं कि blood clotting का हम एक summary समझते हैं shortcut में क्या हता है उतना तो हम आपको 4 step बता हैं आप उसी 4 step में से हम आपको एक summary निकाल के बताते हैं कहेगा कि blood के जमने में कौन सा रूधिराणू यानि कौन सा कार्पल्स मदद किया था तो क्या WBC मदद किया था RBC किया था नहीं उस समय मदद किया था cheaper with a plate तो रुधिराणू में कौन मदद किया तो platelet मदद किया याद रखे गरुधिरानू में platelet protein में कून protein तो दिखे Fibrinogen और Prothrombine Fibrinogen अगर ब्लड शरीर के अंदर ही कलोट कर गया अगर शरीर के नस में ही जाम होके बढ़ गया तो नस फटने लगेगा अब पीछे से एकश प्रेसर मारें गा ब्लड उसको हमारा ब्लड प्रेसर कितना तो 120 वहीं र यस जम गया अगर फार देगा तो अगर रास्ते में ब्लड जम गया तो फार देगा नस आष्णural के फट है thrive हेमरेज के लिए कौन सा VITAMIN G जिमेदार है के अगर जमा दिया ना VITAMIN K हेमरेज हो जाएगा और यह अकंधर Brain में होता है क्योंकि 입ac interess के नसे बहूत पतली होती है उसमें खुद ही जोगन होता है उसी में जाके वो क्या हो जाता है तो हेम्रेज हो सकता है तो सरीर के अंदर बलड जमना मौत को खुली चुनोती है अगर जंग या ब्रेन में तो मर जाएंगे तो क्लोट सरीर के अंदर नहीं करना चाहिए तो समझ में आगया इसी लिए सरीर के अंदर एक anti-clotting agent बैठा है जिसे कहते हैं हेपरीन यह हेपरीन खून को जमाने नहीं देता है anti-clotting को नो गया हेपरीन अब समझ सेया समझ यह बड़ी भारी दूविदा है भाईया सरीर के अंदर जमना नहीं चाहिए अकट जाए तो तुरत जमना चाहिए इतनी बड़ी दूविदा है क्या किया जा तो भगवान इतना हुसियार था पता नहीं किसी इनुरस्टी से पढ़ा था उसने हेपरीन को ऐसा ट्रेनिंग दिया कि हेपरीन जो है न इन सभी पर भारी पड़ता है काता है कि तू लोग हमा अब यह अकेले करता है कि जमा दिया न आ काट देंगे तुमको हम तो है पूरी लेकिन इस हेपरीन के साथ एक प्राबलम है अगर इस हेपरीन को हवा लग जाएगा तो यह फूरी मर जाएगा अब बात बते हैं दोनों में दूस्मणी था यह कर रहा था कि हम खून जमाएं शाइता है जब तक हम जीन्दा है जो मने नहीं देंगे अब जैसे मली हमारा था कि जमा के दिखाओ, देख हम तुम्हारे लास्ट पे जमाएंगे, देख, फाइब्रिन जेन, जमाएंगे, तुरत वहां जमा देंगे, तो किता बढ़िया इन लोगों के बीच एक कॉंबिनेशन है, अंदर हवा जाएगा नहीं, तो रहेगा हेपरीन जिन्दा, जमने नह लेता है, थोड़ा सा इसे पूरा हवा बाहर निकाल देता है, थोड़ा सा दमवयों फेक देता है, तो इंजेक्शन लगाता है, जनते हैं क्यों, क्योंकि डॉक्टर जानता है, क्या जानता है, कि अगर इसमें हम हवा भी भर देंगे, तो क्या होगा, जैसे हवा अंदर जा और यह पूरे ग्रूप में मिलकर यहां पर ब्लड जमा देंगे और जब जमा देंगे तो यहां पर माना से एकदम टाइट हो जाएगा चुकि यहां की नसल मोटी है, आदमी मरेगा नहीं, हैमरेज नहीं होगा, लेकिन मांस टाइट हो जाएगा, आप मरीज को बहुत दरब करेगा, अरे बाप, अरे बाप, तो मरीज कहेगा कि डक्टर साब, फूल गई लो यहाँ, तो डक्टर को इसे कहेगा कि गलती तो हमरे है तो कहेगा, बाबू, गरम पानी भीगा के हसे किएगा, तो मरीज गरम पानी भीगा के हसे किएगा, तो मरीज गरम पानी भीगा के हसे किएगा, अरे बाप, अरे भकलोलवा मरीज, जब इंजेक्सर लगता है, तो खुद देख लिया कर, इसलिए देखिएगा, किसी को सेला परगी अंदर चले गया है इदर हावा घुच जाएगा इसमें हावा घुच जाएगा तो उसे लाइन में तो ज्यादे ही हवा रहाता है पूरा मरीजे मर जाएगा तो यह हैपरीन और फाइब्रीनोजेन समझ में आगे आप लोगको हैपरीन जमने नहीं देगा और यह जमा एक बीमारी होती है जिसको कहते हीमोफोलिया हीमोफोलिया में हेपरीन इतना एक्टिव हो जाता है कि कटने के बाद भी नहीं जमने देता है तो हीमोफोलिया एक बीमारी है जो इंगलेन की महरानी से चल हुआ अनुवानसी बीमारी उसमें कटने के बाद ब्लड रुखता ही है और व्यक्ति की मौत हो जाती है सब्सक्राइब हैमरेज के लिए जिम्यदार बिटामिन के एंटी क्लोटिंग हेपरीन सब्सक्राइब अब यह देखिए ध्यान से यह फाइबरीन और प्रोथ्रोंबीन यह दूनों मिलकर जमाते हैं और हेपरीन उसको रोखता है जबकि इन स्रावी ग्रंथी पढ़ा रहे थे तो वहां लीबर में यह बात बताए थे कि इन चीजों का निर्माण होता है और वहां यह कहे थे कि ब्लड क्लोटिंग में हम आपको समझाएंगे I hope आप ब्लड क्लोटिंग समझ गया होंगे इसका पीडिया मिल जाएगा लिंक में आप वहां से भी ले सकते हैं इसका एक स्कीन सट लीजे फिर हम आपको ब्लड ग्रूप के बारे में समझाते हैं